मध्य प्रदेश के उज्जैन में स्थित महाकाल मंदिर महादेव बाबा का ऐसा स्थान है जहां बाबा महाकाल के अद्भुत दर्शन होते हैं और बाबा का आशीर्वाद लेने के लिए यहाँ भक्तों का तांता लगा ही रहता है। करीब दो एकड़ में फैले इस मंदिर का वृहद विस्तार किया गया है। बाबा महाकालेश्वर मंदिर में बनाए गए महाकाल कॉरिडोर के लोकार्पण की तैयारियां पूरी हो गई है। ग्यारह अक्टूबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महाकाल कॉरिडोर का लोकार्पण भी कर दिया है। इस दौरान आठ सौ छप्पन करोड़ रुपए की लागत वाली महाकालेश्वर मंदिर कॉरिडोर विकास परियोजना के पहले फेज का उद्घाटन हो गया है, जिसके बाद इस कॉरिडोर को श्रद्धालुओं के लिए खोल दिया गया है। उज्जैन का महाकालेश्वर मंदिर भगवान शिव के सबसे पवित्र निवास माने जाने वाले बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। हर साल बड़ी संख्या में देश विदेश से श्रद्धालु इस मंदिर में भगवान शिव के दर्शन के लिए आते हैं। करीब 900 मीटर लंबे कॉरिडोर में बलुआ पत्थर से 108 पिलर बनाए गए हैं, जिनके ऊपर त्रिशूल की आकृति उकेरी गई है और उनके ऊपर भगवान शिव की मुद्राएं बनाई गई है। इसके साथ ही यहाँ खूबसूरत लाइटें भी लगाई गई हैं। यहाँ भगवान शिव, पार्वती माता समेत कई देवी देवताओं की 200 मूर्तियां बनाई गई हैं। साथ ही कॉरिडोर में फव्वारे भी लगाए गए हैं और बीच में भगवान शिव की प्रतिमा स्थापित की गई है। वहीं माना जा रहा है कि अब उज्जैन में आने वाले श्रद्धालुओं और पर्यटकों की संख्या में और तेजी से इजाफा होगा, जिससे शहर और आसपास के इलाकों में आर्थिक गतिविधियां भी बढ़ने की संभावना है। महाकालेश्वर मंदिर में दर्शन के लिए आने वाले तीर्थ यात्रियों की संख्या मौजूदा डेढ़ करोड़ सालाना से बढ़कर दोगुना होने का अनुमान है। उज्जैन का महाकाल कॉरिडोर काशी विश्वनाथ मंदिर से चार गुना बड़ा और विशाल है। महाकाल कॉरिडोर 20 हेक्टेयर में बना हुआ है। पूरे मंदिर में घूमने और दर्शन के लिए श्रद्धालुओं को करीब पाँच से छह घंटे का समय लगेगा। महाकाल कॉरिडोर में भगवान शंकर के विभिन्न रूपों के दर्शन करने को मिलेंगे। यहाँ भगवान शिव के करीब 190 स्वरूपों को दिखाया गया है। कॉरिडोर के बीच में भगवान शंकर की कई बड़ी-बड़ी प्रतिमाएं भी हैं। यहाँ दीवारों पर 132 फीट लंबे म्यूरल बनाए गए हैं। दावा है कि किसी एक विषय पर बनाए गए ये देश के सबसे लंबे म्यूरल है। इन पर शिव विवाह को नक्काशी के रूप में अंकित किया गया है। म्यूरल को नौ महीने में पचास कारीगरों ने बनाया है। राजस्थान के भरतपुर जिले से 55 किलोमीटर दूर बंशी पहाड़पुर क्षेत्र है। यहाँ के पहाड़ों से निकलने वाले पत्थर को बंशी पहाड़पुर पत्थर कहते हैं। ये पत्थर अपनी मजबूती और सुंदरता के लिए प्रसिद्ध है। इस पत्थर की क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। ये लंबे समय तक चमकता रहता है। इसकी उम्र पाँच हजार साल तक मानी जाती है। कहा जाता है कि इन पत्थरों पर पानी पड़ने से ये और ज्यादा निखर जाता है। बंशी पहाड़पुर पत्थर से देश की ज्यादातर ऐतिहासिक इमारतें बनाई गई हैं। अयोध्या के राम मंदिर, अक्षरधाम मंदिर, संसद, दिल्ली का लाल किला और इस्कॉन जैसे ज्यादातर मंदिर में इस पत्थर का उपयोग किया गया है। आगरा का लाल किला, भरतपुर के गंगा मंदिर, लक्ष्मण मंदिर, जयपुर की विधानसभा भवन समेत विदेशों के कई विशाल मंदिरों के निर्माण में इसी पत्थर का इस्तेमाल हुआ है। महाकाल लोक में प्रोजेक्ट मैनेजर कृष्ण कुमारी शर्मा ने बताया कि म्यूरल में शिव विवाह की पूरी कहानी अंकित की गई है। इसमें भगवान शिव को माता पार्वती के साथ विवाह के लिए मनाने से लेकर शिव बारात, शिव को भस्म रूपी देख माता पार्वती की मां मैना का बेहोश होना, शिव पार्वती के साथ फेरे, माता पार्वती का कैलाश पर्वत तक पहुंचने तक की पूरी कहानी अंकित की गई है। प्रोजेक्ट मैनेजर का दावा है कि ये देश का एकमात्र म्यूरल है जिसे किसी एक विषय पर इतना लंबा बनाया गया है। महाकाल लोक में भगवान शिव से जुड़ी अलग अलग कहानियां मूर्तियों के रूप में उकेरी गई है। सप्त ऋषि के पास विशाल म्यूरल बना है। इसमें उनके स्वरूप नंदी गण, भैरव, गणेश जी, पार्वती माता समेत अन्य देवी देवताओं की 200 मूर्तियां बनाई गई है। 108 पिलर के साथ 80 से अधिक म्यूरल भगवान शिव से जुड़ी कहानियों को दर्शा रही है। महाकाल कॉरिडोर के अंदर जो मूर्तियां लगाई गई हैं उन सभी पर क्यूआर कोड लगा होगा। जैसे ही आप इन मूर्तियों पर लगे क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। श्रद्धालुओं को भगवान शिव की महिमा और उनकी कथाएं सुनने को मिलेंगी। भक्ति ने अपने मोबाइल पर ही सुन सकते हैं। ये कथाएं ऑडियो फॉर्मेट में होगी। महाकाल मंदिर कॉरिडोर में इसके लिए व्यापक तैयारियां चल रही है। खास बात यह है कि महाकाल लोक में कई मूर्तियों और म्यूरल पेंटिंग अलग अलग प्रसंगों के आधार पर बनाए गए हैं। इन सभी पर खास क्यूआर कोड लगाया गया है। इन क्यूआर कोड को स्कैन करते ही आपको भगवान शिव की महिमा और मूर्तियों से जुड़ी जानकारियां सुनने को मिलेंगे। ये अपने आप में काफी अनूठा प्रयोग है जिसे लेकर लोग एक्साइटेड है। बताया जा रहा है कि ये सब ऑडियो फॉर्मेट में होगी। इसके लिए आपको उमा नाम का एक ऐप अपने मोबाइल में डाउनलोड करना होगा, जिसकी मदद से जिस मूर्ति या म्यूरल पर कोड है उसे स्कैन कर उसके बारे में ऑडियो फॉर्मेट में आप जानकारी हासिल कर पाएंगे। प्रोजेक्ट से जुड़े लोगों के मुताबिक श्रद्धालुओं को भगवान शिव के बारे में सुनने के लिए क्यूआर कोड स्कैन करते ही ये भी चॉइस मिलेगा कि वो बड़ी या छोटी कहानी सुनना चाहते हैं। इसके लिए 500 डिवाइस महाकाल मंदिर पहुंच चुके हैं। क्यूआर कोड को स्कैन करते ही सबसे पहले आपको भाषा सिलेक्शन का भी ऑप्शन मिलेगा। कहा जा रहा है कि अभी शुरुआत में तो हिंदी, अंग्रेजी, गुजराती और मराठी में ही जानकारियां मिलेंगी, लेकिन आने वाले टाइम में अन्य भाषा में भी ऑप्शन मिलने लगेंगे, यानी और लैंग्वेज में भी मूर्तियों से संबंधित जानकारियां ले पाएंगे। इसी तरह की जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें the newsindies.